दोस्तों, आज की जानकारी बेहद और बेहद खास है, ज़बरदस्त है। दोस्तों, प्रकृति ने हमें अनगिनत जड़ी बूटियों का खजाना दिया है। इसमें से कई प्रकार की ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जो हमारे आसपास में होते हुए भी हम इसके गुणों को नहीं जानते। दोस्तों, ऐसी ही एक चमत्कारिक जड़ी बूटी है vidhara, जो आप वीडियो में देख रहे हैं। ये vidhara कटे हुए अंगों को भी जोड़ देती है, गैंग्रीन जैसी खतरनाक बीमारी को ठीक करती है, शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाती है और शरीर को ताकत से भर देती है। vidhara की एक विशाल लता होती है और इसके पत्तों का आकार दिल के समान होता है और बड़े होते हैं। ये लता लगभग भारत के सभी स्थानों पर पाई जाती है। ज़्यादातर इसे vidhara से ही जानते हैं। हिंदी में समुद्र का पाटा, समुद्र सौस और घाव पत्ता भी कहा जाता है। इस लता का लंबे समय तक सेवन करने से बुढ़ापा भी दूर रहता है, इसलिए ही संस्कृत में इसे वृद्ध दारू से संबोधित किया है। इस लता का अंग्रेजी नाम Elephant_creeper और वैज्ञानिक नाम आर्जेरिया नर्वोसा है। इस लता के अलग-अलग नामों की सूची डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। ये लता बहुत फैलती है और बड़े-बड़े वृक्षों पर चढ़ती है। इसका कांड सफ़ेद रंग का और रेशेदार होता है। इसके पत्र बहुत बड़े और दिल के आकार वाले होते हैं। इस लता पर गुलाबी बैंगनी रंग के पुष्प लगते हैं। ये सात से पंद्रह सेंटीमीटर तक लंबे होते हैं। दोस्तों, इस लता के पत्तों में इतना सामर्थ्य है कि कटे हुए मांस के टुकड़े भी इससे जुड़ जाते हैं। कुछ आदिवासी क्षेत्रों में ऐसा कहा जाता है कि कटे हुए मांस को इसके पत्तों में लिपटकर कुछ देर तक रखा जाए तो ये पुनः जुड़ जाता है। यदि शरीर में किसी भी प्रकार का कट लग गया हो, घाव हो गया हो, तो इसके पत्तों को गर्म करके उस पर लगाने से घाव भर जाता है। ये लता इतनी चमत्कारिक है कि पुराने न भरने वाले घाव भी इससे शीघ्र भर जाते हैं। इसके अलावा भी इसके और भी चमत्कारिक प्रयोग है। दोस्तों, गैंग्रीन जैसी भयानक बीमारी में भी ये पौधा अपना प्रभाव दिखाता है। गैंग्रीन एक ऐसी बीमारी है जिसका उपाय आज के विज्ञान में भी नहीं है। अंग काटने के सिवा इसका कोई इलाज नहीं होता। गैंग्रीन की बीमारी में हाथ और पैरों की उंगलियां धीरे-धीरे गलने लगती है। आम भाषा में इसे गलित कुष्ठ भी कहा जाता है। दोस्तों, इस भयानक बीमारी में इस चमत्कारिक लता vidhara के पत्तों को ले लीजिए और इसको कूटकर रस निकाले। अब इस रस से गैंग्रीन वाली जगह अच्छी तरह धोकर साफ कर ले। अगर ज़्यादा घाव हो तो इसके रस को रुई में भिगोकर अंदर तक जाने दे और रस भरे। इसके बाद vidhara के ताजे पत्तों को गाय के घी में चुपड़कर थोड़ा गर्म करके उस स्थान पर बांध दे। इसको दस बारह घंटों तक रहने दे। फिर उसी प्रकार फिर दोबारा धोए और पत्तों को बदल दे। इस प्रयोग को रोजाना करने से घाव जल्दी ही सूख जाता है और भर जाता है। यही नहीं दोस्तों, vidhara के चूर्ण में समान मात्रा में शतावरी का चूर्ण मिलाकर रोजाना सेवन करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है। दोस्तों, अगर किसी को मसूरी का है तो इस vidhara के पत्तों को पीसकर इसका लेप करने से तुरंत लाभ मिलता है। दोस्तों, vidhara लता एक ऐसी चमत्कारिक बूटी है जो हाथी पाँव यानी स्लीपद को भी ठीक कर देता है, चाहे कितना भी पुराना हाथी पाँव का रोग हो। इस चमत्कारिक लता vidhara के मूल का चूर्ण कांजी या गौमूत्र के साथ मिलाकर लगातार एक साल तक सेवन करें। इस प्रयोग से कठिनता से न ठीक होने वाला हाथी पाँव भी ठीक हो जाता है। दोस्तों, vidhara के पत्तों पर एरंडी का तेल चुपड़ कर गर्म करके लगाने से अंडकोश की सूजन भी उतर जाती है। दोस्तों, ये जड़ी बूटी ऐसी है कि ये इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ा देती है। इसके एक से दो ग्राम चूर्ण को रोजाना शहद के साथ मिलाकर खाने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। जिनका शरीर कमजोर हो, दुर्बल हो, ऐसे लोगों को इस vidhara के मूल को गाय के दूध के साथ पकाकर रोजाना सेवन करना चाहिए। इससे रसायन तथा बाजीकरण गुणों की वृद्धि होती है। इसका रोजाना प्रयोग करने से शरीर बलवान और पुष्ट बनता है। दोस्तों, ये डायबिटीज को भी कंट्रोल में करता है। इसके एक से दो ग्राम चूर्ण में शहद मिलाकर रोजाना सेवन करने से डायबिटीज कंट्रोल में हो जाता है।